Welcome to CodeWithWijesh. हम एक्सेल का कोर्स सीख रहे हैं जिसमें हम ये सीख रहे हैं कि एक्सेल की से सीख के हम किस तरह से अर्निंग कर सकते हैं। तो ये हमारा Lecture 21 है और ये कनेक्टेड है Lecture 20 से। अगर आपने Lecture 20 नहीं देखा तो फर्स्ट आप वो लेक्चर देखें, उसके बाद आप इस लेक्चर में आएँ, क्योंकि if function हमने वहाँ पे इन डिटेल डिस्कस किया है और यहाँ पे हम ये सीखेंगे कि pass and fail using if हम किस तरह से कैलकुलेट करेंगे। तो इसमें डिफरेंट एग्जांपल होंगे, तो आएँ तो इनको प्रैक्टिकली समझते हैं। तो इस वीडियो में हमारे पास एक टास्क भी होगा, वो आपके लेक्चर के लास्ट में आपको मिल जाएगा। तो अब फर्स्ट ऑफ ऑल हमें ये टास्क करना है कि अगर किसी स्टूडेंट की Marks greater then 50 हो तो उनको पास कंसीडर करेंगे, वरना वो Fail होगा। तो सबसे पहले if function में क्या होता है, हम if function लिखते हैं एंड then हम कंडीशन यानी logical test, if this marks is greater than 50 तो हम क्या कंसीडर करेंगे, पास। तो ये हो गया पास। अगर नहीं, greater then 50 नहीं है, अगर फॉल्स, तो फॉल्स में हम क्या लिख देंगे यहाँ पे Fail. तो इजी, इसको फार्मूला क्लोज करेंगे एंड एंटर करेंगे एंड हम इनको क्या कर देंगे, सिंपली फार्मूला को ड्रैग डाउन कर देंगे। अब यहाँ पे हमारा ये, अ, if function हो गया। सेकंड एग्जांपल में हम क्या कर रहे हैं कि ये हमारे पास कुछ स्टूडेंट की Marks हैं और सबसे पहले हम क्या करेंगे, ऑब्टेन Marks को कैलकुलेट करेंगे, फिर percentage कैलकुलेट करेंगे एंड then calculate करेंगे अगर किसी स्टूडेंट की Marks 180 से ज़्यादा हैं तो वो पास है, वरना Fail है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ऑब्टेन Marks कैलकुलेट करेंगे। तो इसके लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी सम फार्मूला की। तो सम करेंगे कंप्यूटर, मैथ एंड इंग्लिश की Marks को, इनको एंटर कर देंगे। तो ये आ गए आपके पास, इनको ड्रैग डाउन करें तो ये आपके पास सिंपली ऑब्टेन Marks हो गए। अगर मैं इनको सेंटर कर दूं तो ये सेंटर हो जाएगा। अब percentage कैलकुलेट करनी है। Percentage कैलकुलेट क्या होती है, basically obtained marks divide by total marks. तो टोटल Marks हमारे पास यहाँ पे 300 हैं। तो अब हम डायरेक्टली इनको क्या करेंगे, जो टोटल Marks हैं उनको हम एब्सोल्यूट रेफरेंस यूज़ करेंगे। अगर आपने एब्सोल्यूट रेफरेंस वाला वीडियो नहीं देखा तो काइंडली वो आप देखें, उसके बाद आपको ये क्लियर होगा। तो सबसे पहले इक्वल टू हम कर देंगे obtained marks divided by total marks. अब इनको हम क्या कर देंगे, एब्सोल्यूट कर देंगे। तो एब्सोल्यूट की शॉर्टकट की है एफ फोर, या आप एच से पहले भी डॉलर लगा सकते हैं एंड 3 से पहले भी डॉलर लगा सकते हैं। तो ये आपके पास क्या हो गया, एब्सोल्यूट हो गया। अब हम जैसे ही ड्रैग डाउन करेंगे तो ऑब्टेन Marks वाला जो सेल है वो चेंज होगा, लेकिन टोटल Marks हमेशा कहाँ से पिकअप करेगा, एच थ्री से। इसको हम एंटर कर देते हैं एंड इनको percentage के फॉर्म में लेके आते हैं। अगर आपको पॉइंट्स में चाहिए तो आप पॉइंट्स में भी लिख सकते हैं दो डिजिट तक यहाँ से, और ड्रैग डाउन करेंगे तो ये सिंपली आपके पास परसेंटेज कैलकुलेट हो गई। अब हम क्या कर रहे हैं, ये देख रहे हैं कि अगर जिसकी Marks 180 से ज़्यादा हैं वो पास है, वरना fail है। तो equal to if obtained marks is greater than 180, तो हम इनको क्या कंसीडर करेंगे, पास, वरना ये क्या हो जाएगा, हो जाएगा हमारे पास fail. तो ये हम यहाँ पे लिख देंगे fail और इनको क्लोज एंटर कर देंगे, इनको ड्रैग डाउन कर देंगे तो ये आपके पास सारे रिजल्ट आ गए। अब हम थर्ड एग्जांपल में क्या करेंगे, सेम ही फार्मूला यूज़ करेंगे like obtain marks, percentage, pass fail, लेकिन पास हम fail इस पे किस पे कर रहे हैं, अगर किसकी परसेंटेज 50% से कम है तो वो fail है, वरना वो पास है। तो सेम हम इनको थोड़ा स्पीडी कर लेते हैं। लाइक सबसे पहले हमने क्या किया, यहाँ पे total marks obtain marks calculate की एंड then इनको हम ड्रैग डाउन कर देंगे। अब परसेंटेज कैसे कैलकुलेट करेंगे, equal to obtain marks divide with this, तो इनको हम क्या कर देंगे, एब्सोल्यूट कर देंगे। तो ये हमारे पास परसेंटेज भी हो गई। अब, अब हमने क्या करना है, if percentage 50 से लेस है तो वो fail है। अब हमने क्या करना है, लॉजिकल टेस्ट में जो ऑपरेटर हम यूज़ करेंगे वो लेस देन करेंगे। अगर this is less than 0.5, अब 0.5 क्यों लिखा है, क्योंकि परसेंटेज हमेशा आपका 0 एंड 1 के बीच में होता है। 0.5 मीन्स 50, 0.1 मीन्स 10, 1 मीन्स 100%। तो इसके लिए हमने क्या लिखा है 0.5, या आप यहाँ पे डायरेक्टली 50 लिख के परसेंटेज के सिंबल दे सकते हैं। तो कामा दे के आपने क्या करना है, अगर लेस देन 50 है तो पहले हमने क्या करना है, fail, क्योंकि लेस देन 50 होगी परसेंटेज तो fail हो जाएगा, वरना हम इनको कर देंगे पास। तो इनको हम क्लोज कर देते हैं, एंटर करेंगे तो ये आपके पास रिजल्ट आ गया। अब सब पास हो गए क्योंकि इनकी परसेंटेज 50% से ज़्यादा है। अगर मैं इनकी Marks कुछ कम कर देता हूँ, लाइक 45 कर दूँ, तो ये आपके पास रिजल्ट fail हो जाएगा। जैसे आप Marks चेंज करेंगे तो फार्मूला ऑटोमेटिकली चेंज होते जाएंगे। उसके बाद हम Example 4 कर लेते हैं। अब ये थोड़ा ट्रिकी है, इसमें हम क्या चेक कर रहे हैं कि चेक करें ये जो नंबर है Even है या Odd है। तो इनकी हम दो मेथड करेंगे। दो मेथड पढ़ने से पहले हम एक और फार्मूला पढ़ लेते हैं जिसको कहते हैं हम इज़ Even. तो इज़ Even बेसिकली क्या करता है फार्मूला, अगर वो नंबर Even होगा तो ट्रू रिजल्ट करेगा, वरना फॉल्स करेगा। अब यहाँ पे ये नंबर ट्रू है क्योंकि ये हमारे पास Even है। अगर मैं 17 कर दूं तो फॉल्स हो जाएगा। तो फर्स्ट मेथड में हम क्या करेंगे, Even एंड Odd function को यूज़ करते हुए ये चेक करेंगे ये नंबर Even है या Odd है। तो सबसे पहले if एंड इनको लॉजिकल टेस्ट हम कर देते हैं। लॉजिकल टेस्ट में हम करेंगे इज़ Even, क्योंकि इज़ Even नंबर हमारे पास true and false result return करता है, तो लॉजिकल टेस्ट में हमें ट्रू या फॉल्स रिजल्ट चाहिए, तो हम इज़ Even फार्मूला यूज़ करके इनको यहाँ पे लिख देते हैं। अब ये लॉजिकल टेस्ट हो गई। अगर ट्रू है तो हम क्या लिख देंगे यहाँ पे Even, वरना हम क्या कर देंगे इसको Odd कर देंगे। मेक श्योर कि आपने इनको ब्रैकेट में लिखना है। तो ये आपके पास Odd हो गया, फार्मूला क्लोज, एंटर कर देंगे और इनको हम क्या कर देंगे सिंपली यहाँ पे Even एंड Odd हो गया। तो जो नंबर Odd होगा तो वो Odd हो जाएगा, जिसको Even होगा तो वो नंबर Even हो जाएगा। सेकंड मेथड में हम क्या करेंगे, सेकंड फंक्शन में हम क्या करेंगे, हम एक और फंक्शन यूज़ करें हैं जिसे हम कहते हैं मॉड। मॉड बेसिकली क्या करता है, वो आपको रिमाइंडर रिटर्न करता है कि अगर किस नंबर को आप किससे डिवाइड करें तो रिमाइंडर क्या आएगा। तो Even में ये होता है कि अगर आप किसी भी नंबर को दो से डिवाइड करें तो उनका रिमाइंडर अगर ज़ीरो आता है तो वो Even हो जाएगा, अगर वन आता है तो वो Odd हो जाएगा। तो मॉड को पहले हम प्रैक्टिकली थोड़ा समझ लेते हैं। तो नंबर, अगर इस नंबर को मैं दो से डिवाइड करूं तो रिज़ल्ट क्या आएगा, वन। अगर वन आ रहा है तो हम कहेंगे ये Odd है, अगर ज़ीरो आ रहा है तो हम Even करेंगे। तो दो ही फंक्शन है, कोई भी आप यूज़ कर लेते हैं। अब इनमें हम क्या करते हैं कि यूज़ करते हैं कि अगर रिमाइंडर ज़ीरो आए तो वो Even है, तो इक्वल टू हम क्या कर देंगे इफ़, उसके बाद हम यहाँ पे मॉड फंक्शन यूज़ करेंगे और मॉड फंक्शन में नंबर ये हो जाएगा, कामा जो हमारा डिवाइज़र है वो टू हो जाएगा। अब ये हमें क्या रिजल्ट करेगा, वन आर ज़ीरो। तो अब हम क्या करेंगे, लॉजिकल टेस्ट बनाने के लिए हम चेक करेंगे अगर जो रिजल्ट आ रहा है उसको इक्वल टू करेंगे ज़ीरो के। अगर इक्वल टू ज़ीरो आ रहा है तो हम इनको क्या कर देंगे, ये आपके पास नंबर हो जाएगा Even, अगर नहीं तो ये नंबर हो जाएगा आपके पास Odd. तो इनको हम ड्रैग डाउन कर देते हैं फार्मूला को, तो सिंपली ये आपके पास क्या हो जाएगा, Even एंड Odd. तो होपफुली ये आपको क्लियर हो गया होगा। एक टास्क है आपके लिए, आपने ये करना है, ये दो नंबर हैं, फर्स्ट में आपने चेक करना है इन दोनों में मैक्सिमम नंबर कौन सा है, तो उनका फार्मूला आप बी सिक्स में लिखेंगे। एंड सेकंड जो टास्क है इसमें ये करना है, ये दो नंबर है, आपने चेक करना है कि ये इक्वल टू है या डिफरेंट है। अगर इक्वल है तो आप इक्वल रिजल्ट आएगा, अगर डिफरेंट है तो आपका रिजल्ट डिफरेंट आएगा। तो ये आपका टास्क है, ये आप करें एंड अगर आप कंप्लीट कर लेते हैं तो वीडियो में कमेंट करके बताएं कि हमने टास्क कंप्लीट कर लिया है। और इन our next video हम ये सीखेंगे कि हम ग्रेड किस तरह से बनाते हैं। लाइक अगर आपके पास Marks हो, उसमें हम ग्रेड कैलकुलेट करना चाह रहे हैं ए बी सी डी ई या Fail, ठीक है। तो see you in the next lecture. तो इस लेक्चर में अगर आपके पास कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। Thanks for watching this video. See you in the next lecture.